अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है आपके? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो लेडीज़ के लिए बहुत ही यूज़फुल है और बहुत ही कमाल की tips and tricks लेके आई हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक सोप साबुन लेना आपने। अगर आपके पास साबुन दानी नहीं है तो बाहर से महंगी साबुनदानी लेने की कोई ज़रूरत नहीं। आपको चाहिए होगा एक ढक्कन, सिंपल प्लास्टिक की बोतल का ढक्कन है। तो इसको साबुन में आपने इस तरह ज़ोर से प्रेस कर देना है और जब प्रेस करेंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त एक साबुनदानी तैयार हो चुकी है। आप साबुन को जहाँ मर्जी रखें, ये पानी इस तक नहीं पहुँच पाएगा और ज़्यादा देर तक साबुन आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये गीला भी नहीं होगा और ना ही पिघलेगा।
अब बाज़ार से महंगी साबुनदानी लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप इस तरह की साबुनदानी तैयार करें और पैसे बचाएं। अगली टिप मेरी चूड़ियों से मुतल्लिक है। तो अगर आपने चूड़ियाँ महफूज करनी है ताकि पानी और हवा लगने से ख़राब भी ना हो, और अगर आप इन्हें बाहर ले जाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि पर्स में ये आगे पीछे ना हो, तो इसको लिए एक बहुत ही कमाल की ज़बरदस्त टिप है। आपको चाहिए होगी एक पुरानी सॉक या आपने एक जुराब लेनी है, नई ले लें या पुरानी ले लें। अगर आपके पास सिंगल पीस का जुराब का पड़ा है तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आपने एक जुराब लेनी तो उसमें इस तरह चूड़ियों को डाल के इस तरह फोल्ड कर लेना है, ठीक है। अच्छे से फोल्ड करके इसको पैक कर लें। अब आप आसानी से इसे बैग वगैरह में रख सकते हैं और ये ख़राब भी नहीं होंगी और पानी लगने से भी ख़राब नहीं होंगी। आसानी से आप एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं। इसी तरह से ये ख़राब भी नहीं होती। अब जो मैं आपको टिप एंड ट्रिक बताने वाली हूँ वो बहुत आसान है। अगर ये उन माओं के लिए जिनके बच्चे छोटे छोटे हैं तो उनके लिए मैं आज घर पे रह के बड़ी आसानी से baby diaper बनाना सिखाऊंगी, जो कि घर में आप किसी भी शॉपर की मदद से इजीली बना सकते हैं। इसके लिए कोई चीज़ें मुश्किल नहीं है, बड़ी आसानी से आपको घर में ये सब चीज़ें मिल जाती हैं। चलो मैं आज आपको baby diaper बनाना सिखाती हूँ। तो सबसे पहले हमें एक baby pamper का खाली पैकेट लेना है। पैकेट बड़ी आसानी से मिल जाता है, आपके पास घर में मौजूद होगा। अगर कोई शॉपर और मौजूद है जिसकी थोड़ी सी शीट हार्ड है तो आप आसानी से बना सकते हैं, कोई कोई मसला नहीं है। तो आप सोच रहे होंगे कि baby diaper बनाने के लिए मैंने baby pamper का खाली पैकेट क्यों यूज़ किया। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इसको हम अगर बार बार धोएंगे तो ये ख़राब भी नहीं होगा और ज़्यादा देर तक रहेगा और ये बहुत मजबूत होता है, ये फटेगा भी नहीं। मैंने शॉपर की दोनों तरफ से इसको कट कर लिया है और ये देख सकते हैं आप। अब इसको हमने डबल इस्तेमाल नहीं करना, इसको सिंगल करना है। तो पहले आपने इसकी बराबर से कटिंग करनी है ताकि ये बराबर हो जाए। जब ये अच्छी तरह से बराबर हो जाएगा तो इसको अलग अलग करने के लिए दोनों साइडों से हमने काट देना है। शॉपर को इस तरह से काट देंगे जिस तरह मैं काट रही हूँ, तो बिल्कुल आपने वैसे ही करना है। इसकी पैमाइश भी मैं आपको बताऊंगी कि ये इसकी पैमाइश कितनी होती है छोटे बच्चों के लिए। आप यकीनन मुझसे कुछ सवाल पूछेंगे कि अगर क्या हम इसको बार बार इस्तेमाल कर सकते हैं, तो हाँ, आप इसे आसानी से बार बार इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे धोकर दोबारा इस्तेमाल किया जा सकता है। एक बहुत ही अहम बात यह कि ये टिप उन लोगों के लिए है जो आसानी से Pamper बाज़ार से नहीं ख़रीद सकते, उनके लिए Pamper ख़रीदना मुश्किल होता है। ये टिप्सों के लिए है जो घर में इस तरह की tips and tricks लगाना जानती हैं और उनको कोई मुश्किल नहीं होती और वो हर तरह की tips and tricks सीखती हैं। मैंने इसके साइडों से एक्स्ट्रा कटिंग काट दी है, तो जो एक्स्ट्रा था कागज़ वो मैंने काट दिया है। अब आसानी से ये Pamper इससे बन सकता है। अब मैंने इसकी साइडों से कटिंग कर ली। अब मैं आपको इसकी पैमाइश बताती हूँ। मैंने पहले इसकी जो लेंथ है वो पंद्रह इंच रखी है, तो आपने भी फिफ्टीन इंच तक इसकी लेंथ रखनी है और इसकी चौड़ाई अच्छी तरह से देख लें, ये ग्यारह इंच है और आपने ग्यारह इंच रखनी है। आपने अपने बच्चे के हिसाब से इसकी लंबाई और चौड़ाई रखनी है। अगर आपका बेबी बड़ा है तो आप इसका साइज़ बड़ा कर लेंगे और अगर आपका बेबी छोटा है तो उसकी आप लेंथ इतनी रख सकते हैं। मैं ये बना रही हूँ तकरीबन दो माह के बेबी के लिए, तो इसकी अब हम कटिंग कर, करेंगे। मैं इसकी कटिंग करना आपको सिखाती हूँ। आपने इसी तरह फीता रखना है इसके ऊपर। अगर आपका बेबी दो माह तक है तो साढ़े चार इंच तक आपने इसकी दो निशान लगा लेने हैं इसी तरह गोल राउंड में। इस तरह लगा लें जिस तरह मैं लगा रही हूँ। तो इसी तरह आपने निशान लगा कर फिर इसकी कटिंग करनी है। बस एक बात का ध्यान रखना है कि आपने सीधा कट नहीं करना, इसको हल्का सा इस तरह टेढ़ा कट करना है ताकि ये Pamper की शेप में बन जाए। मैंने इसका अच्छी तरह से निशान लगा लिया है, आप देख सकते हैं। और हमने इसी तरह गोल कटाई करनी है, बिल्कुल सेम इसी तरह आपने रखना है और इसी तरह गोल हल्की सी कटाई करनी है। और ध्यान रखना इस बात का कि बिल्कुल इस तरह आराम आराम से कटाई करनी ताकि ये ख़राब ना हो। और इसकी कटिंग करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ ये किस तरह लगता है। सो ये मैंने एक्स्ट्रा कागज़ फेंक दिया है। अब देखें ये Pamper की शेप इसमें आ गई है। अब ये बेबी को इजीली पहनाया जा सकता है। ये बिल्कुल इसी तरह से आप आसानी से घर में रह के इसी तरह से घर में बेबी का Pamper बना सकते हैं। इसके अंदर हमने क्या चीज़ इस्तेमाल करनी है वो भी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताती हूँ।
तो हमने अब इसकी अच्छी तरह से कटिंग कर ली है। अब ये बड़े
बड़े ज़बरदस्त तैयार हो गया। इसके बाद हमें चाहिए होगी कॉटन। हमने कॉटन लेनी है, आप चाहें तो कोई कपड़ा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई टॉवल वगैरह भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आपके पास चीज़ अवेलेबल हो। फ़िलहाल मैं आज मैं आपको कॉटन से Pamper बनाना बता रही हूँ। इसके लिए हम कॉटन इस्तेमाल करेंगे। कॉटन से हम एक पीस कॉटन का निकाल लेंगे और फिर हम इसको Pamper में इस्तेमाल करेंगे। मैंने एक पीस एक साइड से इसका उतार लिया है और ये Pamper में बड़ी आसानी से फिट भी आ जाएगा। हमें इतना ही पीस चाहिए, सो हमको इतनी कॉटन चाहिए। अगर आप चाहें तो कपड़ा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चाहिए एक शॉपर, हमने आपके पास जो भी साफ शॉपर हो वो लेना है। तो इस शॉपर की हम कटिंग करके एक छोटा सा पीस लेना है शॉपर का। तो मैं इसकी कटिंग करके इसमें से एक पीस शॉपर का निकाल लूँगी और इसको हमने Pamper में यूज़ करने के लिए। इसमें शॉपर रखना इसलिए ज़रूरी है ताकि बेबी अगर पेशाब वगैरह करे तो वो बाहर ना निकले। इसी शॉपर से कॉटन में जज्ब हो जाए। तो अब इसको हमने टाइट करने के लिए टेप का इस्तेमाल करना है। इसको फिक्स करने के लिए हम टेप का इस्तेमाल करेंगे। सिंपल सी टेप है जो घर में आपके मौजूद होती है, ये वही टेप है, उसका इस्तेमाल करेंगे। इसके छोटे छोटे पीस काट लेंगे और इसी तरह आप ऐसे हाथ पे रख लेंगे ताकि इसको लगाने में आसानी हो। अब इस तरह कॉटन को Pamper के ऊपर रख दें और इसमें एक कपड़ा यूज़ करेंगे इस कॉटन को, ताकि ये कॉटन है जो बेबी की बेबी की वेस्ट वगैरह पर कॉटन वगैरह ना लगे जब वो यूरिन वगैरह करें। और इसको जंप से बचाने के लिए और रैशेज से बचाने के लिए इसमें हम बेबी पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। इससे बेबी की वेस्ट ड्राई रहेगी और जंप वगैरह भी ख़त्म रहेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और सपोर्ट करें ताकि मैं आप तक इस तरह की वीडियोस और लाती रहूं। तो अब ये छोटा सा बेबी है हमारा, हम इस बेबी के पे ट्राई करके दिखाते हैं कि किस तरह इसको लगाना है। इसको लगाना भी इजी है, ये खुलेगा नहीं, ये बहुत इजीली लग जाता है। इसको लगाना और बनाना दोनों बहुत आसान है। इसी तरह मैं आपके लिए बहुत ज़बरदस्त घर में रह के tips and tricks लेके आती हूँ। सो मेरे चैनल को ज़रूर फॉलो कीजिएगा और और कमेंट्स में बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसे लगी। अब हमने इस बेबी को बेबी पर बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से Pamper को लगा दिया है। सो आप देख सकते हैं ये बहुत इजीली लग गया है और बहुत सॉफ्ट भी है। इसको बिल्कुल भी नहीं चुभेगा और ना ही कोई पेन वगैरह करेगा। इजीली बच्चा इसमें खुश रहेगा और हेल्दी रहेगा। मेरी जो अगली वीडियो है वो है बच्चों से रिलेटेड। इसमें अगर जो बच्चे आपके स्कूल जाते हैं तो पेंसिल वगैरह शॉप करते हैं तो नीचे उसके कवर वगैरह गिर जाते हैं तो बैड फीलिंग्स आती है, अगर उनका टेबल भी गंदा हो जाता है तो उन बच्चों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त टिप है आज। बच्चे जितनी मर्ज़ी पेंसिल शॉप कर लें उसका कूड़ा नीचे नहीं गिरेगा और ना ही गंद लगेगा, तो उनका टेबल भी नीट एंड क्लीन रहेगा और ये टिप भी उनको बहुत पसंद आएगी। तो इसके लिए हमें चाहिए होगा एक बलून, आपने गुब्बारा लेना है। गुब्बारा बहुत आसानी से बाज़ार से मिल जाता है, पाँच रुपये का गुब्बारा मिलता है। तो गुब्बारा लेके आपको इसी तरह से इस शॉर्पनर के ऊपर इसको कवर करना है और शॉर्पनर के ऊपर कंप्लीट कवर करना है। ये थोड़ा सा टाइट है, आप इससे भी बड़ा थोड़ा सा बलून ले सकते हैं ताकि इसका जो गंद है वो अच्छे तरीके से इसमें रहे। आप देख सकेंगे कि बहुत ही ज़बरदस्त, अगर आप जितनी मर्ज़ी पेंसिलें शॉर्प कर लेंगे नीचे एक परसेंट भी गंद नहीं गिरेगा। amazing tips and tricks है। I hope ये आपको बहुत पसंद आए। अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा भी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपनी बहन को दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, रब रख।